नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका account भारतीय स्टेट बैंक में है तो कैसे आप अपने स्टेट बैंक के account की upi ID को disable कर सकते हो। upi ID disable करने के बाद में आप अपने account को किसी भी upi wallet में use नहीं कर सकते, ना ही आप upi ID के थ्रू पेमेंट ले सकते हो और ना ही आप upi ID के थ्रू पेमेंट किसी को दे सकते हो। लेकिन फ्यूचर में आपको ज़रूरत पड़ती है upi ID को इनेबल करने की, तो आप आसानी से upi ID को इनेबल भी कर सकते हो। तो कैसे आप अपनी upi ID को disable और इनेबल कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं आपको ले चलूँगा अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। लेकिन स्क्रीन पर ले जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो video के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहे। तो कैसे आप अपनी upi ID को disable कर सकते हो, तो उसके लिए मैं ले चलता हूँ आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो मैं आ गया हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो आप दो तरीके से अपनी upi ID को इनेबल और disable कर सकते हो। अगर आप चाहें तो आप गूगल में जा कर के टाइप करें W W dot S B I dot com और वहां पर अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड दे करके लॉगिन हो जाएं, वहां से भी आप कर सकते हो। और नहीं तो आप योनो चलाते हैं तो आप योनो के थ्रू भी कर सकते हो। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ आप योनो के थ्रू कैसे करेंगे। तो मैं यहाँ पर अपना योनो जो है ऐप ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर अपना एम पिन दे करके लॉगिन हो जाता हूँ। तो मैं अपने योनो ऐप में लॉगिन हो चुका हूं और आपको देखिए ऊपर ऑप्शन नज़र आ रहा है, मैं यहां पर मार्क कर देता हूं upi transfer का और यहां पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा है इनेबल disable upi, तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको इंटरनेट बैंकिंग का जो प्रोफाइल पासवर्ड है यहाँ पर आपको एंटर करना है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा खुल चुका है और यहाँ मेरा account नंबर शो हो रहा है। तो अभी ये प्रोसेसिंग में है, तो फिर से ये एरर आ गया है। तो मैं फिर से यहाँ account पर क्लिक करूँगा और यहाँ से फिर से करूँगा ट्राई में। तो मैं दो तीन बार ट्राई करता हूँ। कुछ एरर की वजह से अगर ये मैसेज आपके सामने आए तो आपको दो तीन बार ट्राई करना है। तो मैं यहाँ फिर से ट्राई करता हूँ। तो आपको ट्राई करते रहना है। देखिए दो तीन बार ट्राई करने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन खुलकर आ गया है इनेबल upi ID। तो यहाँ पर ऑन हो रहा है और यहाँ से आ, मैं इसको ऑफ़ कर देता हूँ। तो यहाँ देखिए यहाँ पर ऑन हो रहा है और मैं इसको यहाँ से ऑफ़ कर देता हूँ। यहाँ ऑफ़ हो गया है। ऑफ़ करने के बाद में आपको नीचे सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ सबमिट बटन पर क्लिक कर दिया है और क्लिक करने के बाद में यहाँ आपसे फिर कंफर्मेशन मांग रहा है, तो यहाँ आपको कंफर्म कर देना है। तो मैं यहाँ से कंफर्म कर देता हूँ। कंफर्म करने के बाद में आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पर आपको ओटीपी डाल के सबमिट कर देना है। तो मैं ओटीपी देख लेता हूँ कितना है। तो हमारा ओटीपी है तिहत्तर अट्ठानवे इकहत्तर अठारह। तो मैं डाल देता हूँ इसमें तिहत्तर अट्ठानवे इकहत्तर अठारह और यहाँ पर सबमिट कर देता हूँ। तो सबमिट करने के बाद में थोड़ा सा वेट करेंगे और ये प्रोसेस हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर UPI is successfully disable for your account number, यानी इस account नंबर की upi ID हमारी डिसेबल हो चुकी है। अब देखते हैं फ़ोनपे में जाके ये काम करती है कि नहीं करती है। तो मैं यहाँ आ गया फ़ोनपे में और फ़ोनपे में मैं बैलेंस इंक्वायरी करके देखता हूँ इस account की अगर होती है कि नहीं होती है। तो मैं यहाँ पर चेक बैलेंस और ये account में लिंक कर लेता हूँ पहले। तो जिस account की मैंने upi ID जो है डिसेबल की है तो वो account ही इसमें लिंक नहीं हो रहा है, तो वो होगा भी नहीं क्योंकि उसकी upi ID मैं डिसेबल कर चुका हूँ।
तो इस तरह आप अपने upi ID को इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। जानकारी अच्छी लगी तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहे। तो फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।